पॉर भाई फोर ट्रंच विधी के लिए 24 आस पावर का टेक्टर है भाई यो मिट्सु विशी शक्ती का इसके अंदर इंजन है और भाई आग्गे लगे हुए वेट इस पे यो देख सको चलता हो अभी दिखामेंगे आपको जो भाई चैनल पे नए हो चैनल को सब्सक्राइ कर लिए वाई 15-15 किलो की चार प्लेट लगी हुई है पंदरा चोका साथ किलो वजन इसके आग्गे है ऐसे ही मैं पास से जाने लग रहा था रास्ते से तो मुझे सरदार जी नजर आये चलाते हुए जो मालिक्या उनर है सामने खड़े हैं भाई साब इन से भी बात चीत कर यह देखो कंडीशन बहुत अच्छी है पूरी जानकारी करेंगे कौन सा मोडल है कौन से गेर में चलाते हैं कैसा काम कर रहा है तो वही तीन साड़े तीन फुटिस के पिछे रूटर मालो आप क्यूंकि अब ज्यादा तर देखा होगा आपने जो हमारे किसान भाई है ज्य आप ट्रेक्टरी कंडीशन बहुत अच्छी है अवाज बगारा सब सुनवा मेंगे तो भाई साब इधर आजाओ थोड़ा सा यहां आजाओ भाई शर्षिकाल जी तो दोस्तों हम जितने भी बात करें गे सारी ही टोटल हिंडी में करेंगे क्योंकि पंजाब करेंगे तो आपको समझे नहीं है ने की तो बाई साब सबसे पहले मुझे आप ये बताओ यह अपना ट्रेक्टर है यह कौन सा मोडल ट्रेक्टर है 2017 मोडल तो नए लिया था अपने चलता वाली आपने कितने का लिया था बाई सब यहां 380 डाइक रुपे का तो बढ़ी यह काम कर रहा बढ़ार रहा है तो इसका इंजन किसा काम कर रहा है दो नुस् Holocaust जी सवराज व्यांस अब ड भाई गर और ग्हार में डेले सुरु ध다 वा है त्व हो स्कों जुर एक्षा काम कर रहे हो तो 24 पावर का ट्रेक्टर अपना इए ठीक है सिलिंडर में कितने में आता है यह एक में तीन सिलिंडर ट्रेक्टर है यह तो चला के दिखाओ जी आप इसे अच्छा इसकी आवाज के फैन होगे आप इसलिए ट्रेक्टर लिया आपने तो कौन से गेर में चलाओगे जैसे घास मान के चलो हल्का फुलकाई है तीसरे की लोग में तो दोस्तों तीसरे की लोग में चलाएंगे वाई साब देखो वाई कितनी बढ़िया अब आज है वाई इसकी तो वाई यह मान के चलो आप कि इतना भी पिछे घास भूँ से खबड़ है सारी खड़ी है इसमें वाई बिल्कुम तोक्ते से उड़ाता जा रहा है तो चाल चूल भी देख सकते हैं कितनी बड़ी अचाल है और आके घास भी दिखी रहा होगा आपको भी घास कितना जादा है लेकिने मान के चलो वाई ट्रंच वीदी इनके पास से दन्ना है ट्रंच वीदी बढ़ा तो वाई ज्यादातर ट्रेक्टर ही यही वाड़े काम अगर हम आवाज की बात करें तो भाई बहुत ही बढ़िया आवाज है ट्रेक्टर की वागी वाई जिन के अंदर यह मिट्सु विशिश का इंजन है वाई वागी बहुत तकड़ा इंजन है ट्रेक्टरों के अंदर और अगर मैं जुताई की बात करूँ यह देख सकते हैं आप कितनी बढ़े हैं जुताई कर रहा है तो बाकी ज्यादा तर जिन भाईयों के पास यह ट्रेक्टर हैं उन्हें खुदी थोटी जानकारी होगी इसके बारे में की भाई कैसा काम कर रहा है ट्रेक्टर यह तो भाई जी से चक्कर पूछेंगे कितने चक्करों पर चला रहे हैं इसे इसके चक्कर कितने हैं जी चक्कर है तोटल है और चला चलाते कितने चक्करों पर होग हैं जी 2400 पर चला रहे हो ठीक है जी तो भाई ओ 2400 आर्पियम पर चला रहे हैं इसे हम तो पूरे संतुष्ट अश्ट्रेक्टर से आप नहीं यह वाज बागी बहुत बड़ी है भाई ओ देखो आप आवाज सुन सकते हो और मुगी किशान लेना चाहे कोई तो आपकी असलाद लेना चाहूगे किसान को इस ट्रेक्टर के बारे में हाँ किसान कोई किसी से संतुष्ट है किसान हाँ ये बात भी सही है जी जी आप एक बार इसे बंद कर लो भाई साब थोड़ा तेल के बारे में बात करना चाहेंगे तो थोड़ा सा मुझे अब यह बताओ जैसे आप जुटाई करते हो अच्या भाई साब अगर हम मान के चलो तेल की बात करें ट्रेक्टर की तो तेल किसी साफ से ले लेता है बिगे के साफ से देखते हो या घंटों के साफ से देखते हो थीक ठीक हाँ थोड़ा सा सही भी कनफर्म नहीं कर सकते हैं क्योंकि आपने जब कभी चैक ही नहीं करा तेल हाँ अपना तेल गेर लिया टंकी में अपना जुताई कर ली सही सही कोई बात नहीं भाई साब बहुत धन्ने बाद आपका हाँ जी हाँ जी वह अद्दा लिटर के आसपास भी कि मैंना कोई ठीक है बाई सब धन्ने बाद जी